नमस्कार, मैं Dr. Ritesh panchkarma विशेषज्ञ। आज हम बात करेंगे कि जो लाल गोंद या कमरकस या palash ka gond या ढाक का गूद होता है उसको किन किन लोगों को खाना चाहिए, किन लोगों को नहीं खाना चाहिए और इसके उपयोग में क्या-क्या sawdhaniya रखनी चाहिए। तो जो कमरकस या लाल गोंद होता है ये palash के पौधे के ऊपर चीरा लगा करके फिर उसको प्राप्त किया जाता है। इसे palash ka gond या ढाक का गूद भी कहते हैं। तो ayurveda शास्त्र के अनुसार जो इसके गुण धर्म है, रस गुण वीर्य विपाक हैं, वो क्या-क्या होते हैं। तो जो रस है वो इसका कटु तिक्त कषाय होता है। रस कटु तिक्त कषाय होने का मतलब है जब इसको कच्चा खाएंगे बिना घी के अंदर भूने तो ये लाल रंग का गले में चिपकने वाला चिपचिपा पदार्थ होता है जिससे गले के अंदर खराश हो जाती है। उसके बाद में जो इसका गुण है वो लघु रुक्ष होता है। लघु रुक्ष से मतलब है कि ये शरीर के अंदर थोड़ी सी ड्राइनेस को पैदा करता है और पचने में हल्का होता है जब इसको कच्चा खाया जाता है। तो जब इसको घी के साथ भून करके खाया जाता है तो ये क्या है, स्निग्धता गुण वाला हो जाता है, मतलब शरीर के अंदर चिकनाहट पैदा करने वाला और ताकत देने वाला होता है। विपाक होता है वो इसका कटु होता है। विपाक कटु होने से मतलब है कि जब ये पचने वाला होता है, पचने की स्टेज पे आता है तो थोड़ी सी शरीर में वात की वृद्धि करता है। और वीर्य जो होता है इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, उष्ण तासीर का होता है। तो उष्ण तासीर का लाल गूंद होने की वजह से इसको ज़्यादातर सर्दियों के मौसम में या फिर जिन लोगों को ठंड रहती है या ठंड वाली डिजीज़ होती हैं, शीत वाली डिजीज़ होती हैं, उनके अंदर इसको काम में लेते हैं। या फिर, अ, महिलाओं में, जो गर्भवती महिलाओं में, उनमें प्रसव के बाद अगर देना है तो इसको हम घी के साथ या दूध के साथ देते हैं ताकि ये शरीर में चिकनाई करे, शरीर को मजबूत करे। तो अब हम जानेंगे कि इसमें किस किस में इसका उपयोग कर सकते हैं। तो प्रसव होने के बाद महिलाओं में बच्चा होने के बाद जो सूतिका काल होता है एक से डेढ़ महीने का, उस समय लाल गोंद के लड्डू दिए जाते हैं ताकि प्रसव के होने बाद होने वाली पीड़ाएं जैसे हाथ पैरों में दर्द, कमर में दर्द रहना या सफ़ेद पानी की दिक्कत या शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी होना, वो सब अगर लाल गोंद के लड्डू खाते हैं तो फिर वो सारी चीज़ें नहीं होती। या जिन लोगों के अंदर वैसे भी कमज़ोरी है, शारीरिक कमज़ोरी है या फिर बहुत पतले हैं, मोटापा नहीं हो रहा या फिर शरीर के अंदर बल की कमी है, तो उन लोगों को भी लाल गोंद के लड्डू दे सकते हैं। उनमें शरीर की मजबूती करते हैं, कैल्शियम का अच्छा सोर्स होने की वजह से हड्डियों को मजबूत करते हैं और शरीर में ताकत लाने वाले होते हैं। जो लाल गूंद होता है इसकी उष्ण तासीर होने की वजह से, कैल्शियम का अच्छा सोर्स होने की वजह से ये क्या है, हड्डियों को मजबूत भी बनाने में काम में लिया जाता है। इसलिए जिनको कमर दर्द है, जोड़ों का दर्द है, उनमें भी लाल गूंद के लड्डू सर्दियों के अंदर खिलाए जाते हैं या लाल गोंद का हलवा दूध के साथ दिया जाता है।
अब हमें ये पता करना है कि किन किन लोगों के अंदर इसको नहीं देना चाहिए या बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। तो जो छोटे बच्चे हैं, जो पाँच साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उनको लाल गोंद हमें नहीं खिलाना चाहिए। जिन महिलाओं में बार बार mahawari आती है, बहुत तेज़ ब्लड फ्लो होता है, शरीर के अंदर गर्मी है, तो उन महिलाओं के अंदर भी हमें लाल गोंद के लड्डू नहीं देने चाहिए या बहुत कम मात्रा में देने चाहिए। जिन महिलाओं को यूटेराइन प्रोलैप्स की दिक्कत है, मतलब बच्चेदानी बार बार नीचे खिसक जाती है, पेशाब करते समय भी बच्चेदानी नीचे आ जाती है, तो ऐसी महिलाओं को लाल गोंद की चीज़ें नहीं देनी चाहिए, ना कोई मिठाई या लड्डू या फिर दूध के साथ, क्योंकि उनकी ये समस्या है वो बढ़ जाती है। और तीसरे तरीके के लोग जिनको पूरे टाइम गर्मी रहती है, पसीना आता रहता है, थोड़ा सा अंधेरा होते ही या फिर गर्मी होते ही घबराहट होने लग जाती है, या जिनको चिड़चिड़ापन रहता है, तो उन लोगों को भी लाल गोंद नहीं देना चाहिए, क्योंकि उनके शरीर में वैसे ही पित्त की प्रधानता है। इसके अलावा जो जिन लोगों के शरीर में लाल रंग के दाने निकलते हैं उनको भी लाल गोंद नहीं देना चाहिए, क्योंकि लाल रंग के दाने निकलना, फुंसियाँ होना, इचिंग होना, इससे ये पता चलता है कि उसके शरीर में पहले से ही पित्त की अधिकता है। तो इन सब तरीके के जो लोग हैं इनको लाल गोंद हमें नहीं देना चाहिए। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपके अगर कोई सुझाव या कमेंट हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ayurveda और हमारे साथ जुड़ने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्ते।